Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. चलिए इस वीडियो में हम लोग देखते हैं जो भी student Atal Bihari Vajpayee medical university entrance exam qualify किए हैं या फिर अच्छे नंबर गेन किए हैं, तो इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं कि गवर्नमेंट सीटें कितनी हैं, गवर्नमेंट सीट और गवर्नमेंट कॉलेज कौन-कौन से इसमें इंक्लूड किए गए हैं उत्तर प्रदेश में। ओनली उत्तर प्रदेश में ये सभी गवर्नमेंट कॉलेज प्रोवाइड किए गए हैं। और गवर्नमेंट में चलिए देखते हैं स्टेट मेडिकल फैकल्टी में कुछ जो गवर्नमेंट कॉलेज इसमें ऐड किया गया। तो देखिए इसमें आप Uttar Pradesh state medical faculty official website पे जाएंगे, यहाँ पे आपको फोर इयर्स कोर्स ये देखिए आपको दिखाई देगा, bachelor of science nursing duration. इस पर आप क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद मैं इस पर क्लिक किया हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद इस सर्च बार में गवर्नमेंट कॉलेज आप सर्च कर लीजिए। ये देख लीजिए आपका टेन पेज का ये पीडीएफ है और इसमें सर्च में मैंने सर्च किया गवर्नमेंट कॉलेज। अब इसमें जितने गवर्नमेंट कॉलेज है एक लिस्ट आपको पर्याप्त हो जाएगी। ये देख लीजिए यहाँ पे दिया गया इंस्टीट्यूट नेम दिया गया है, यहाँ डिस्ट्रिक्ट वाइज कहाँ पे किस डिस्ट्रिक्ट में ये कॉलेज है, कैपेसिटी कितने स्टूडेंट इसमें एडमिशन ले सकेंगे और ये टाइप क्या है, प्राइवेट है कि गवर्नमेंट है। तो चलिए ये देखते हैं। ये देखिए टाइप, ये गवर्नमेंट कॉलेज ओनली हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। दो हज़ार सत्रह में इसकी मान्यता प्राप्त हुई थी, अभी जल्दी ही शुरू हुआ है। ये आपका मेरठ में है, college of nursing nursing S B B P hospital Meerut. तो ये जो है मेरठ में है। इसमें जो सीट की संख्या है पचास सीटें हैं। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, ये देखिए ये भी गवर्नमेंट कॉलेज है, college of nursing government medical college Prayagraj. तो ये प्रयागराज में है। दो हज़ार बाईस अभी लेटेस्ट में ये गवर्नमेंट कॉलेज नर्सिंग के शुरू किए गए हैं। College of nursing state medical college ये देख लीजिए सहारनपुर में है और ये दो हज़ार बाईस में ये भी शुरू किया गया है। इसमें भी साठ सीटें हैं और ये भी गवर्नमेंट कॉलेज है। नेक्स्ट में हम लोग देखेंगे कॉलेज ऑफ नर्सिंग, ये देख लीजिए सुंदरलाल हॉस्पिटल बनारस में है। ये जो इसमें पचास सीटें हैं, इसमें पचास सीटें हैं, ये भी सेंट्रल गवर्नमेंट की सीटें हैं। ये देख लीजिए एड्रेस क्या है, college of nursing institute of medical science Banaras, Hindu university of Banaras. तो ये कॉलेज हैं। कुछ और कॉलेज देख लेते हैं। तो चलिए कुछ और कॉलेज इसके देखते हैं जो भी कॉलेज गवर्नमेंटेड हैं। तो गवर्नमेंटेड कॉलेज हम लोग देख रहे हैं। ये देखिए इसमें कॉलेज ऑफ नर्सिंग, ये देखिए college of nursing Asian medical college एक आगरा में है जिसमें चा चालीस सीटें हैं। दो हज़ार इक्कीस से ये कॉलेज शुरू हुआ नर्सिंग के लिए। कॉलेज ऑफ नर्सिंग राजर्षि, ये देख लीजिए दशरथ तो ये कहाँ पे है? ये अयोध्या में है। अयोध्या में 2022 से भी शुरू किया गया था, 2019 में मेडिकल कॉलेज शुरू किया गया एमबीबीएस, और 2022 में नर्सिंग कॉलेज शुरू किए गए। और इसमें 60 सीटें हैं और गवर्नमेंट कॉलेज ये भी है। College of nursing government institute of medical science, ये देख लीजिए गौतम बुद्ध नगर, गौतम नोएडा में ये है। ये 2021 से शुरू किया गया था, इसमें भी 60 सीटें उपलब्ध हैं। College of nursing government medical college Gorakhpur, Gorakhpur में अभी 2022 से ही शुरू किया गया, क्योंकि 2021 में एडमिशन तो हुआ था लेकिन NEET के थ्रू हुआ था। जो बच्चे NEET के थ्रू यहाँ पे एडमिशन हुआ था, 2022 में अटल बिहारी के थ्रू आपका एडमिशन होने वाला है गोरखपुर में। College of nursing Jhansi, Jhansi में 40 सीटें हैं, ये भी गवर्नमेंट कॉलेज 2018 से मान्यता प्राप्त है और गवर्नमेंट सेक्टर में ये काफ़ी सीटें प्रोवाइड की गई हैं। ये देखिए college of nursing government medical college Kannauj, Kannauj में 2022 से शुरू हुआ, 40 सीटें हैं, ये भी गवर्नमेंट कॉलेज ही है। नेक्स्ट में college of nursing Kanpur, medical college campus Nawabganj, तो ये भी है आपका गवर्नमेंट है, कानपुर में है, 2018 से शुरू किया गया, 40 सीटें इसमें है, जीएसबीएम मेडिकल कॉलेज में। तो यहाँ पर भी है King George medical university, college of nursing Lucknow, तो ये है लखनऊ में है और यहाँ पे 110 सीटें हैं या 100 सीटें हैं, 10 सीटें और बढ़ा दी गई हैं, 2015 से यहाँ मान्यता प्राप्त है। ये देख लीजिए Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science Lucknow, तो संजय गांधी तो अटल बिहारी के थ्रू नहीं होगा, ये खुद अपना एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराई थी और ये सेंट्रल गवर्नमेंट के कॉलेज हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट के कॉलेज खुद के करा, खुद का एंट्रेंस एग्जाम कराएगी या फिर आ, या फिर लेगी NEET के थ्रू। काफ़ी स्टूडेंट ये भी पूछेंगे क्या जो सेंट्रल गवर्नमेंट की सीटें होती हैं उस कॉलेज में मेरा एडमिशन हो सकता है? हाँ तो हो सकता है, लेकिन आपको NEET क्वालिफाई करना पड़ेगा या फिर वो खुद एंट्रेंस एग्जाम कराती है उसके थ्रू आपका वहाँ पर होगा। ये देखिए कॉलेज ऑफ नर्सिंग, ये तो आपका हो गया, ये मेरठ में है। तो टोटल अगर बात करें तो टोटल लगभग आपके दस बारह ग्यारह कॉलेज आपके आते हैं, तो ग्यारह कॉलेज में आपके एडमिशन होंगे इस ईयर। अभी देखिए दो तीन कॉलेज आपके गवर्नमेंट बढ़ भी सकते हैं, अभी एकदम हंड्रेड परसेंट नहीं है। चलिए हम लोग पिछले साल के सीट मैट्रिक्स देख लेते हैं कि इसके थ्रू किस किस कॉलेज में एडमिशन हुआ था। अभी एक कॉलेज और आपका इसमें इंक्लूड हुआ है जो कि सैफई इटावा में। चलिए उस कॉलेज के बारे में भी प्रीवियस देख लेते हैं। तो प्रीवियस जैसे ही करेंगे आपका सर्च बार में आ जाएगा। ये जो आपका 301 नंबर है ना, ये भी बीएचयू का है, इसमें भी 50 सीटें हैं, तो ये भी सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू सेंट्रल गवर्नमेंट के कॉलेज हैं, इसमें भी NEET के थ्रू आपके एडमिशन होता है बीएससी नर्सिंग में। 400 प्लस जिसके साढ़े चार सौ, चार सौ पचास या 400 के प्लस जिसके नंबर NEET में आते हैं, उसका एडमिशन इसमें आपका हो जाता है बीएचयू में बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए। अगर 400 प्लस नंबर आते हैं आपके NEET में तभी होता है। तो ये चीज़ें हैं। तो ये सीरियल नंबर 80 पे देखिए, ये भी एक कॉलेज जिसमें इस ईयर अटल बिहारी वाजपेयी के थ्रू फिलअप किया जाएगा और इसकी मान्यता प्राप्त हुई थी 2012 में ही। काफ़ी पुराना कॉलेज है और कैंपस भी सुंदर है। तो ये देखिए, Uttar Pradesh university of medical science Saifai Etawah, ये इटावा में है। 60 सीटें यहाँ पे बीएससी नर्सिंग कोर्स की हैं। तो अगर बात करें कि किस किस आपको कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए, अगर आपकी रैंक अच्छी है तो आप आगरा में ले सकते हैं। फर्स्ट चॉइस आप लखनऊ फिलअप करिए, लखनऊ फिलअप करिए, फिर उसके बाद आप कन्नौज फिलअप कर सकते हैं, C P net Saifai Etawah fill up कर सकते हैं और आप झांसी फिलअप कर सकते हैं। गोरखपुर में हॉस्टल अभी प्रोवाइड नहीं किया जा रहा है और कन्नौज में हॉस्टल अभी है और नवाबगंज में हॉस्टल अभी शायद नहीं है, और आपका होगा तो आप ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और कुछ कॉलेज हैं तो आप KGMU में तो हॉस्टल प्रोवाइड ही किए जाते हैं, तो KGMC आप फर्स्ट प्रायोरिटी रखिए। RML एक मेडिकल कॉलेज है, RML भी आप चूज कर सकते हैं सेकंड पे, थर्ड पे आप कन्नौज, फोर्थ पे आप सैफई चूज कर सकते हैं। तो ये पूरा आप चूज करने का एक अपना, पहले बात अपना खुद एक बना के चलिए, एक जैसे कहते हैं ना नोट डाउन कर लीजिए टोटल कि कौन कौन से कॉलेज मुझे फिलअप करने हैं। कॉलेज ऑफ नर्सिंग ये देख लीजिए BSLP है, कॉलेज ऑफ नर्सिंग मेरठ में है, आपका गवर्नमेंट कॉलेज प्रयागराज में है, सहारनपुर में है, बनारस में है। तो ये सब कॉलेज हैं। और चलिए हम लोग सीट मैट्रिक्स देख लेते हैं। तो ये देखिए, ये कॉलेज सीट मैट्रिक्स पिछली बार जो आप वेबसाइट पे निकाली गई थी अटल बिहारी वाजपेयी के थ्रू, और एकदम बेकार सीट मैट्रिक्स थी भाई। ये देखिए, इसमें आपके कॉलेज नेम दिए गए हैं, लेकिन कहाँ पे ये कॉलेज है ये इसमें आगे लिखा ही नहीं गया है। कैसे स्टूडेंट जान पाएंगे यार? जो चीज़ अभी यूनिवर्सिटी एकदम अभी नई शुरू की गई है, नई शुरू हुई है और इसके थ्रू यूपी में पूरे एंट्रेंस एग्ज़ाम करा रहे हो, तो एकदम एग्जैक्ट आपको प्रोवाइड करनी चाहिए सभी चीज़ें। तो देखिए, जैसे ये देखिए कॉलेज नेम दिया गया है, सहारा कॉलेज, गोनार्ड, डून, निर्मला, विवेकानंद, कामलिया, शांति, सावित्री, ऐसे सभी कॉलेज के नेम्स दिए गए हैं। अभी जब लेटेस्ट 2022 का आएगा फिर उसके बाद हम लोग पूरी सीट मैट्रिक्स देखेंगे। हो सकता है अब की बात सुधार ये यूनिवर्सिटी करे कि अच्छे से कॉलेज का नेम दे और सिटी दे, किस डिस्ट्रिक्ट में है, किस सिटी में है। वैसे पिछली बार 120 सीटों पे इन्होंने काउंसलिंग कराया था और लगभग 3 से 4 गवर्नमेंट कॉलेज इसमें सिर्फ इंक्लूड किए थे। इस साल तो ये समझिए ग्यारह से ले दस से लेके आपके 15 गवर्नमेंट कॉलेज इसमें आने वाले हैं। इसी के बीच में आपके गवर्नमेंट कॉलेज इंक्लूड रहेंगे। तो अच्छी बात है कि गवर्नमेंट कॉलेज की संख्या भी इसमें बढ़ रही है और प्राइवेट कॉलेज भी बढ़ेंगे। तो टोटल डेढ़ सौ कॉलेज, अनुमान यही है कि डेढ़ सौ प्लस ही कॉलेज इस साल काउंसलिंग के थ्रू सीटें फिलअप की जाएंगी बीएससी नर्सिंग में। तो चलिए, जैसे इसकी सीट मैट्रिक्स आएगी वेबसाइट पे तुरंत आपको बताया जाएगा। लेकिन वही है कि अभी ऐसा कोई अपडेट है नहीं कि अभी काउंसलिंग कब होने वाली है। काउंसलिंग ज़्यादा से ज़्यादा ये समझिए वन वीक के बाद शुरू हो जाएगी। तो अभी दस दिन मान के चलिए, दस दिन, दस दिन के अंदर ही, दस दिन के बाद आपके लास्ट में शुरू हो जाएगी। इसी मंथ में आपकी काउंसलिंग शुरू होनी चाहिए। तो चलिए, और अपना डॉक्यूमेंट्स रेडी करके सब रहिए और डॉक्यूमेंट अपना बनवा लीजिए। मैंने डॉक्यूमेंट्स के ऊपर वीडियो भी बनाई है कि कौन-कौन से आपके दस्तावेज कंप्लीट होने चाहिए। तो यही है, चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और बेस्ट वीडियो प्रोवाइड करेंगे। Thank you.